जमुकश्मीन में सुरक्षाबलों ने आतंगवादियों के साजिश को नकाम कर दिया है। जमुकश्मीन में सुरक्षाबलों ने आतंगवादियों ने सुरक्षाबलों पर सुबह पांच बजे फाइरिंग करना शुरू कर दिया। जमुकश्मीन में करोना के बढ़ते रफ्तार को देखते हुए इस किट का पहला बैच यहां सबसे पहले उपलब्त किया जाएगा। देश की राधाने दिल्ली में करोना का तीसरा पीक चल रहा है। रोजाना दिल्ली में करोना से होने वाले मौतों की पिछले एक दिन में पहली बार 131 लोगों की मौत दर्श की गई है। जबकि 7486 ने मरीज मिले हैं। हलाग को देखते हुए सियम केजरिवाल ने इस मुद्दे पर चर्चा के लिए सर्दलिय बैठक बुलाई थी। फिलहाल बैठक शुरू हो गई है। केंद्र सरकार ने कहा है कि आप निर्भर नेधी में पी-म सुनेधी योजना में 27,33,000 से जादा आवेधन पत्र मिले हैं। योजना में ठेले पर घुम घुम कर सामान वेचने वालों को सीधे लाब मिलेंगे। कुल 14,34,000 से जादा आवेधन पत्रों को मंजूरी दे दी गई है और करीब 7,88,000 लोगों को कर्ज बाटे गए हैं। आवास एवं शहरी मामलों में मंत्रालाई ने एक बयान में कहा है कि जो रेडी वाले COVID-19 लोगडाउन के कारण अपने घरों को लोट गए थे, वे इसकर्ष के पात्र हैं। प्रधान मंत्री नर्यमोदी और लग्जंबर्ग के प्रधान मंत्री जोवियर वेटन के बीच आज वर्चुल बैठक होगी। पिछले दो दर्शकों में यह पहला अफसर होगा जब दोनों देशों के शीष निताओं के बीच बैठक हो रही है। दोनों नेता कोविट परिवर्थिक विश्व में भारत लग्जंबर्ग सयोग बढ़ाने सहीद दुपक्षिय संबंधों के समूचे परिपेख्ष पर विचार करेंगे। अंतराशिय और आफसी हित के वैश्विक मुद्दे पर भी चर्चा होगी। द्रधान मंतरी नलमोधी आज वीडियो कॉनफरेंसिंग के माध्यम से बैंगलूरू टेक समिट 2020 का उधगाटन करेंगे। इस बार समेलन का विश्व नेक्स्ट इस नाउ यानि कोविट के बाद अब पहला कदम है। इन 3 दिनों के शिकर समेलन में महमारी के बाद विश्व में उभरती प्रमुक्शनौतियों पर चर्चा होगी। इस दोरान सूचना प्रद्योगी की और इलेक्ट्रोनिक सथा बायो टेक्निलोजी के शेतरों में विशिष्ट प्रद्योगी की और नप्रवर्तन के प्रभाव पर विशेश रूप से विचार किया जाएगा